Invalid partition tablet क्यों आता है? जब भी आप आप लैपटॉप चालू करते हो तो इसका सोल्यूशन क्या है अपन इस वीडियो में हम लोग इसमें सीखेंगे। सबसे पहले आप इसमें देख लीजिए, ये डेल का लैपटॉप है और इसमें जैसे ही ऑन करोगे आपको ये error शो करेगा। Invalid partition टैप करके अगर ये आता है तो आप इसमें इजी तरीके से करिएगा, इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। पहले आप अपने लैपटॉप को बंद कर दीजिएगा। जैसे ही आप अपने लैपटॉप को बंद करके फिर से वापस आप उसको ऑन कर दीजिए। हमने यहाँ पे जैसे ऑन का बटन यहाँ पे दबाएंगे, ठीक है, यहाँ पे जैसे हमने ऑन का दबाएंगे डिस्प्ले जैसे आएगा और आपको वहाँ पे प्रेस करना है F2 का ऑप्शन, ठीक है, F2 करके जो आपके कीबोर्ड में सामने लिखा हुआ रहेगा उसको आपको प्रेस करना है। जैसे मैं यहाँ से फिर से देखो आपको बता रहे हैं, यहाँ पे हम प्रेस वन करेंगे, ये लाइट टोन डेल का लैपटॉप है, ठीक है, latitude डेल का लैपटॉप है और ये लैपटॉप में अगर error आता है या किसी भी दूसरे भी लैपटॉप में अगर ऐसा कोई भी error आता है इस टाइप का, तो आपको कैसे सॉल्व करेंगे और क्या प्रॉब्लम होता है। वैसे यहाँ पे पावर का बटन आप सबसे पहले ऑन कर दीजिए अगर आपका वर्किंग है तो। बंद करके जैसे ही आप उसको चालू करेंगे, चालू करने पे आप उसको प्रेस F2 करिएगा। आप जैसे ही प्रेस F2 का बटन प्रेस करेंगे, आपको देखिए ये जैसे आ रहा है यहाँ पे F2 करेंगे आपको बायोस में चला जाएगा। बायोस में ऑप्शन को चेंज करना है, ठीक है। अभी देखिए यहाँ मैं फिर से वापस आपको बंद करता हूँ, बंद करके आपको बता देता हूँ कि इसमें F2 press करना है। जैसे कि यहाँ पे ये आपको इनवैलिड का अगर error आपको कंटिन्यू अगर आता है, आप अगर लैपटॉप को ऑन करते हो तो इजी और सबसे वे है जो मैं आपको बता रहा हूँ। आप लैपटॉप को बंद कर दीजिए। बंद करने के बाद में आपके कीबोर्ड पे जैसे F1, F2, F3 का जो बटन शो कर रहा है, यहाँ पे F2 है, इसको आपको प्रेस करना है, ठीक है। अभी यहाँ पे हमने ऑन का बटन दबा दिया, देखिए यहाँ पे ऑन किया और F प्रेस F2 आपको यहाँ पे प्रेस करना है। आप इसको एक दो बार कर दीजिएगा और वो बायोस में आपके चला जाएगा। बायोस में जैसे ही आपके यहाँ पे जाएगा, डेल का आपको बायोस यहाँ पे दिखेगा। देखो ये यहाँ पे बायोस है और बायोस का देखिए ये जो ऑप्शन है, इस ऑप्शन में आपको जाने का है, ठीक है। देखिए यहाँ पे dell latitude करके ये जो मॉडल है उसका ये बायोस है, बायोस में जाएगा। डेल का लैपटॉप हो, एचपी का लैपटॉप हो, किसी भी लैपटॉप में अगर ये error आता है तो आपको बायोस में ही जाना है, ठीक है। यहाँ पे आपको थर्ड ऑप्शन है, फर्स्ट सेकेंड थर्ड पे जाना है और उस पर बूट सीक्वेंस है। बूट सीक्वेंस यहाँ पे आपको शो करेगा। देखिए सब क्लिक है, यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है आपको लेगेसी और उसके नीचे का जो ऑप्शन है यू ई एफ आई, ठीक है, ये आपको चेंज करना है। यू ई एफ आई पे क्लिक करना है और क्लिक करने पे यहाँ पे इस तरीके से आप यहाँ पे इसको क्लिक करना है। देखो फिर से बता रहा हूँ, बायस में जाना है, बायस में जाके बूट सीक्वेंस आपको चेंज करना है। बूट सीक्वेंस के वजह से ये error आता है। यहाँ पे यू एफ आई पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आप उसको अप्लाई करिएगा। देखिए यहाँ पे सेलेक्ट हो गया बूट सीक्वेंस यू एफ आई, पहले लीगेसी था इसके लिए वो error आ रहा था। अब यहाँ पे अप्लाई करिएगा और बीच का जो ऑप्शन है इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, अप्लाई करिए। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे शो कर रहा है, इसको आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको एग्जिट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे देख लीजिए फिर से यहाँ पे यू एफ आई सेलेक्ट है, लीगेसी हट जाएगा और उसके बाद में बूट सीक्वेंस आपका चेंज हो जाएगा। यहाँ पे अप्लाई करिए। ठीक है, देखिए यहाँ पे हमारा अप्लाई हो गया। अप्लाई करने के बाद में आप इसको एग्जिट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे सेलेक्ट हो गया, बूट सीक्वेंस आपका ये है, यही आपका इम्पोर्टेंट है दोस्तों। बूट, बूट सीक्वेंस जो होता है उसी के वजह से ये error आता है, जो बायोस में जाके आपको सेटिंग्स में जाके आपको चेंज करना होता है। यू एफ आई कर देंगे, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, कंटिन्यू चलेगा। अभी यहाँ पे एग्जिट आपकी इस पर कर दीजिए क्लिक। क्लिक करने पे आपका सिस्टम रिस्टार्ट हो जाएगा। रिस्टार्ट देखिए भी हमारा ये हो रहा है, रिस्टार्ट होने पे आपको वो जो error था आना वो बंद हो जाएगा। कि हमने यहाँ पे अभी ये देखिए ऑन हो रहा है, ये देखिए हमारा ऑन आ गया, डेल का लोगो आ गया, डेल का लोगो शो कर रहा है। ठीक है, और उसके बाद में आप देखिए जो हमारा error आ रहा था वो error निकल गया। अब देखिए हमारे यहाँ पे चालू हो गया विंडोज़ डायरेक्टली। तो वो error आपने जो यू एफ आई क्लिक किया उसके वजह से वहाँ से निकल गया और बूट सीक्वेंस आपने चेंज किया, इसके वजह से ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हुआ। तो देखिए हमारा ये विंडोज़ यहाँ पे चालू हो गया। अभी अगर आप चाहिए तो आप इसको रिस्टार्ट करके भी देखेंगे तो भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। हम इसको रिस्टार्ट करके भी एक बार देख लेते हैं। अभी हमारा यह विंडोज़ का जो लॉगिंग है, सेटअप है, वो चालू हो गया, या जो इंस्टॉलेशन है या उसमें लॉगिंग है वो सब आपको आएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं शो करेगा। यहाँ पे देखिए हमारा ये रीसेट हो रहा है विंडोज़ हमारा, ये देखिए ये आ गया। अभी ये लॉगिंग आप यहाँ पे कर देंगे, क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद में आप देखिए एडमिन का आ गया, पासवर्ड डाल के आप अपना काम कर सकते हो। सपोज अगर आपको एक बार फिर वापस आप चाहिए तो आप चेक करके मैं आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ पे आप शट डाउन कर दीजिए।
हमारा सिस्टम शटडाउन हो गया। शटडाउन करने के ऑन करके देखते हैं कि वो प्रॉब्लम हमारा आ रहा है या नहीं आ रहा है। देखिए हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। यहाँ पे देखिए हमारा प्रॉब्लम फिक्स हो चुका है। देखिए ऑन किया हमने, ऑन करने पे आपको यहाँ पे विंडोज़ अभी आ जाएगा और वो जो error आपको शो कर रहा था वो चला जाएगा। कि अगर आपको कोई क्वेश्चन है या कुछ हेल्प चाहिए तो दोस्तों आप मुझे कमेंट में लिख दीजिए, मैं आपका हेल्प करूँगा। देखिए ये आ गया डेल का लोगो और उसके बाद में जो हमारा इनवैलिड पार्टीशन टैप करके error आता था वो error भी यहाँ से निकल चुका है। देखिए यहाँ पे देखिए अभी शो नहीं कर रहा है और हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया दोस्तों। अगर आपका कोई क्वेश्चन, कोई क्यूरी या कुछ भी आपको हेल्प चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं आपका उसमें रिप्लाई करूँगा। देखिए विंडोज़ चाल, चालू हो गया आपका और अभी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। चाहे आप रिस्टार्ट करके देख लीजिए, ऑन ऑफ करके देख लीजिए, आपका प्रॉब्लम इस तरीके से हंड्रेड परसेंट आपका सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में आपको मिल जाएगा दोस्तों। और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। बायोस में जाके आप बूट सीक्वेंस चेंज कर सकते हो। अगर आपका एचपी का लैपटॉप है तो भी हो जाएगा, आपका डेल का लैपटॉप है तो भी उसमें ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम्स को खुद ही सॉल्व कर सकते हो। देखिए ये डेल का एक ही ये मॉडल है, हमारा ये डेल का मॉडल है। इस तरीके से आप अपना देख के आप अपना प्रॉब्लम खुद ही सॉल्व कर सकते हो दोस्तों।